हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, इसलिए सब सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर स्वीटी की आँख खुलने लगती है। अरे किसकी आवाज़ है? लगता है गैया आई है, चलो उठती हूँ। अरे वाह मंचली, ये तो तुम हो। मुझे तो लगा ही था कि तुम ही आई होगी। किस लिए आई हो? तुम्हें भूख लगी है क्या? बताओ मुझे, तुमने खाना नहीं खाया अभी? <laughs> मुझे पता था कि तुम्हें भूख ही लगी है, तभी तुम चाची के गमले खाने आ गई हो। अच्छा तुम यहीं पर रुको, मैं तुम्हारे लिए घास लेकर आती हूँ, ठीक है ना? और फिर यहाँ पर स्वीटी गैया के लिए घास लाने लगती है। ये लो गैया, मैं अभी तोड़ कर लेके आई हूँ, पता है एकदम ताज़ा घास है, जल्दी से खा लो इसे। और हाँ चाची के गमले मत खाना, नहीं तो वो देखेंगी तो बहुत ही गुस्सा करेंगी। और फिर यहाँ पर जल्दी जल्दी गैया घास खाने लगती है। अरे मंचली, तुम तो बहुत ही भूखी हो, चलो अच्छा है, तुम जल्दी से खा लो, ठीक है ना? हाँ मुझे तो अभी बहुत ही नींद आ रही, मैं जा रही हूँ सोने के लिए। अरे अरे तो राहुल है, पर इतनी सुबह सुबह अपने जहाज के साथ क्या कर रहा है? चलो देखती हूँ।
अरे ये तो एकदम खराब हो गई, उड़ने का नाम ही नहीं ले रही है। मैं कब से इसे चेक कर रहा हूँ, पता नहीं क्या हो गया है इसको। अरे उड़ जा, जल्दी उड़ जा, क्या कर रही है? लगता है एकदम कबाड़ हो गई, फेंकना पड़ेगा। मैं तो भाई इसे बना बना कर थक गया हूँ, अब मैं इसे कबाड़ में ही फेंकूंगा। मम्मी से बोल दूंगा कि नई एरोप्लेन लेके आ जाए। <laughs>
अरे राहुल, तुम क्या कर रहे हो, बताओ मुझे।
अच्छा स्वीटी तुम हो। अरे मैं क्या बताऊँ, मेरा एरोप्लेन एकदम ख़राब हो गया है, मैं कब से इसे बना रहा हूँ। मैं तो आधी रात से सोया ही नहीं हूँ, पर ये ठीक ही नहीं हो रहा है। ये तो एकदम कबाड़ हो गया, सोच रहा हूँ इसे मैं फेंक दूँ।
अरे ये कितना बड़ा है, कितना महंगा भी होगा, तुम ऐसे ही फेंक दोगे क्या? ये तो एकदम नई है, अभी तुमने पिछले महीने तो लिया था इसे। तुम तो बिल्कुल भी संभाल के नहीं रखते अपनी चीज।
और वो तो क्या करूँ, फेंक दूंगा मैं इसे। देखो ना, इसकी चाबी एकदम खराब हो गई है, नहीं उड़ रही है।
अच्छा तो इसकी चाबी है, रुक जाओ मैं देखती हूँ। अरे तो एकदम ठीक है, अरे ढीली भी है, रुक जाओ मैं देखती हूँ इसे अच्छे से। अरे राहुल, मैंने तुम्हारा एरोप्लेन ठीक कर दिया, जाके बैठ के देखो उड़ रहा है क्या? ये ठीक हो गया है।
तुम जैसी पिद्दी, मुझे तो नहीं लगता है कि एरोप्लेन ठीक कर पाएगी, मुझे तो शक हो रहा है। बढ़िया एरोप्लेन ठीक करने वाली। चलो मैं जाके इसे कचड़े में फेंक देता हूँ।
अरे नहीं नहीं राहुल, रुक जाओ, मत फेंको इसे। अच्छा रुक जाओ, मैं ही देखती हूँ इसे चेक करके, ठीक है ना? कम से कम एक बार चेक तो करने दो।
हाँ हाँ ठीक है, जाके चेक कर लो, मुझे नहीं चेक करना है।
सच में ठीक है, मैं चेक करके देखती हूँ। अरे वाह, कितना मजा आ रहा है इस पर बैठकर चलाने में। अरे वाह, कितना अच्छा है। अरे लेकिन ये उड़ क्यों नहीं रहा? उड़ जाओ ना।
<laughs> अरे नहीं उड़ेगा, तुम तो ऐसे ही कुछ भी फेंक रही थी। अब जल्दी से उतरो, मुझे इसे फेंकना है। ए बी सी डी तो आता नहीं है, बड़ी आई इंजीनियर बननी। फालतू में मेरा टाइम वेस्ट कर दिया। हम्म, अब उतरो जल्दी से।
हाँ हाँ ठीक है, मैं उतरती हूँ, कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो तुम। अरे ये तो चलने लगा, अरे अरे ये तो उड़ रहा है। अरे बचाओ मुझे, मैं गिरने वाली हूँ, तो अच्छे से नहीं उड़ रहा है। राहुल बचाओ मुझे।
अरे स्वीटी अच्छे से पकड़े रहना, ठीक है ना, नहीं तो गिर जाओगी तुम। अरे इसका इंजन तो रुक गया, अरे तुम तो गिरने वाली हो, बचकर।
अरे राहुल बचाओ मुझे, देखो ये पेड़ पे अटक गया है, मैं गिरने वाली हूँ, बचाओ मुझे, बचाओ। <laughs> अरे तुम खड़े खड़े तमाशा क्या देख रहे हो, बचाओ मुझे, मैं गिर जाऊंगी, मेरे हाथ पैर टूट जाएंगे, तो जल्दी उतारो मुझे यहाँ से।
अरे इतना बड़ा पेड़ है, मैं तुम्हें कैसे उतारूंगा? चलो मैं यहाँ से जाता हूँ, नहीं तो अंकल आंटी उठेंगी तो मुझे ही डांटेंगी। चलो भागता हूँ यहाँ से, बाद में आ जाऊंगा एरोप्लेन लेने के लिए।
और वहां से राहुल भाग जाता है। अरे राहुल कितना गंदा है, उसने मुझे नहीं बचाया, मैं गिरने वाली हूँ, मैं क्या करूँ? मम्मी और सब सो रहे हैं। चाचू चाचू जल्दी उठिए ना, देखिए मैं यहाँ पर अटक गई हूँ, चाची उठिए ना। अरे लोग तो नहीं उठ रहे हैं, लगता है बहुत ही गहरी नींद में सो रहे हैं। अरे अरे मेरा हाथ फिसल रहा, मैं क्या करूँ? <laughs> मम्मी को जगाती हूँ, मम्मी मम्मी उठिए ना प्लीज, मैं गिरने वाली हूँ, मैं मर जाऊंगी यहाँ से गिरूंगी तो, बचाओ मुझे, उठ जाओ जल्दी। और यहाँ पर काजल भी खर्राटे मारते हुए सो रही है। <laughs> कोई भी मेरी बात नहीं सुन रहा, मैं क्या करूं? <laughs> लगता है आज मैं मर ही जाऊंगी, मैं बचने वाली नहीं हूँ, मैं क्या करूं? अरे हाँ, अरे गैया तो वहां पर घास खा रही है अभी भी, रुक जाओ मैं उसे बुलाती हूँ। मंचली मंचली यहाँ आओ, जल्दी आओ। अरे क्या कर रही हो तुम, घास नहीं खाओ, जल्दी आओ नहीं तो मैं गिर जाऊंगी यहाँ से। और यहाँ पर गैया जल्दी से स्वीटी की आवाज सुनकर आ जाती है। हाँ चलो इसने मेरी बात समझ तो ली। अरे मंचली तुम जाके जल्दी से मम्मी को और चाची सबको जगा दो, उन्हें बताओ कि मैं गिरने वाली हूँ यहाँ से, प्लीज जल्दी जाओ। और फिर यहाँ पर गैया स्वीटी की बात समझ जाती है और जल्दी जल्दी जाने लगती है। और फिर यहाँ पर काजल को उठाने की कोशिश करने लगती है। हाँ, अरे स्वीटी क्या कर रही हो, सोने दो ना, आखिर कंबल क्यों खींच रही हो, आराम से सो जाओ, मुझे बहुत ही नींद आ रही है, सोने दो। और यहाँ पर काजल गैया के उठाने पर नहीं जगती है। अरे मंजली तुम चाचू चाची के पास जाओ। और फिर यहाँ पर गैया स्वीटी की बात मान जाती है और सिद्धार्थ और पिंकी के पास जाने लगती है। यहाँ पर गैया पिंकी के पैर में गुदगुदी करने लगती है। <laughs> अरे अरे मेरे पैर में बहुत ही गुदगुदी हो रही है, अरे सोने तो क्या करे, कौन गुदगुदी लगा रहा मेरे पैर में। <laughs> अरे कौन है, रुक जाओ मैं देखती हूँ, आखिर किसकी शरारत है। अरे ये तो मंछली है, इतनी सुबह सुबह यहाँ पर क्या कर रही है? ओ अच्छा, तो तुम मेरे गमले खाने आई हो ना, मुझे पता चल गया। अगर तुमने मेरे गमले छुए होंगे मंछली तो देख लेना, मैं तुम्हें बहुत ही ज्यादा डांटूंगी।
अरे तुम इतनी जोर जोर से क्यों चिल्ला रही हो, जाओ ना खेत में जाके चलो, वहां पर बहुत ही घास है। और फिर गैया वहां से चली जाती है।
अरे ये क्या, ये तो पहली बार मेरी बात समझ गई। <laughs> चलो अच्छा, मुझे बहुत ही नींद आ रहा है। अरे ये पेड़ पर कौन लटका हुआ है? अरे ये तो स्वीटी दिखाई दे रही है, पर वहां पर कैसे गई? चलो चलो जल्दी जाके देखती हूँ आखिर क्या बात है। अरे स्वीटी, तुम वहां पर क्या कर रही हो, पेड़ पर क्यों लटकी हो? तुम तो बहुत ही शरारती हो गई स्वीटी, वहां से गिरोगी तुम्हारे हाथ पैर टूट जाएंगे, जल्दी उतरो। अरे ये लड़की आखिर वहां पर गई कैसे, और ये एरोप्लेन किसका है? अरे चाची चलो अच्छा हुआ आप जाग गई, प्लीज मुझे यहाँ से जल्दी उतारो। अरे हाँ हाँ रुक जाओ, मैं उतारती हूँ तुम्हें। अरे तुम कैसे गई पर वहां पर, रुक जाओ मैं तुम्हें उतारती हूँ। अरे मेरे हाथ तो पहुंच ही नहीं रहे वहां तक, मैं क्या करूँ, मेरे हाथ बहुत ही छोटे हैं। अरे मैं क्या करूँ? अरे चाची मेरा हाथ फिसल रहा, मैं गिर जाऊंगी, प्लीज जल्दी से उतारिए मुझे। अरे हाँ स्वीटी रुक जाओ, मैं कुछ करती हूँ। चलो मैं भाभी को जगाती हूँ जल्दी से, शायद कुछ कर पाए। भाभी भाभी जल्दी उठिए, देखिए ना स्वीटी मुसीबत में है, जल्दी उठिए। हाँ, क्या हुआ पिंकी? स्वीटी मुसीबत में है, लेकिन वो तो यहाँ पर सोई हुई है। अरे नहीं भाभी, वो सोई हुई नहीं है, चलिए जल्दी से देखिए, वहां पर पेड़ पर लटकी है, गिरने वाली है, वहां से गिरेगी तो उसके हाथ पैर सब टूट जाएंगे, जल्दी चलिए मेरे साथ। क्या पेड़ पर लटकी पर कैसे? चलो चलो जल्दी मैं चल के देखती हूँ आखिर वहां पर कैसे गई। अरे लड़की भी ना कितना परेशान करती है। स्वीटी तुम वहां पर कैसे गई? अरे भाभी देखिए ना, जहाज से गई है, पता नहीं किसका है। भाभी आप एक काम कीजिए, जाके जल्दी से सिद्धार्थ जी को जगा दीजिए, उनकी हाइट लंबी है, शायद उतार दे स्वीटी को, जल्दी जाइए। अरे पिंकी तुम यहीं पर रुको, मैं जाके जगाती हूँ सिद्धार्थ को। सिद्धार्थ सिद्धार्थ जल्दी उठो ना, जल्दी उठो।
और यहाँ पर सिद्धार्थ जग गया है।
अरे भाभी क्या हुआ, क्या बोल रही थी आप? क्या सिद्धार्थ कम से कम जल्दी उठो ना, चलो देखो स्वीटी कहाँ पर लटकी हुई है, गिरेगी तो उसका हाथ पैर टूट जाएगा। अरे हाँ भाभी चलो चलते हैं।
और फिर सिद्धार्थ देखने के लिए जाने लगता है।
अरे चलो अच्छा हुआ चाचू जग गए, अब वो मुझे उतार लेंगे ये। अरे क्या स्वीटी तुम वहां पर कैसे गई, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा रुक जाओ मैं जल्दी से उतारता हूँ तुम्हें, ठीक है ना? तुम यहीं पर अच्छे से पकड़े रहना, नहीं तो गिरोगी तो बहुत ही चोट लग जाएगी। अरे हाँ चाचू मुझे यहाँ से जल्दी उतारिए, मेरा हाथ फिसल रहा है, जल्दी उतारिए। हाँ हाँ रुक जाओ, सब्र रखो, मैं उतार रहा हूँ, आराम से आराम से चलो मेरे गोद में आ जाओ जल्दी से। अरे मेरा भी हाथ नहीं पहुंच रहा, मैं क्या करूं? नहीं नहीं चाचू मुझे नहीं उतरना, मैं गिर जाऊंगी। अरे आओ तो कोशिश तो करो कम से कम। अरे लड़की तो बहुत ही ज्यादा डर रही है, मैं क्या करूं? अरे हाँ चलो जल्दी से कुर्सी पर चढ़कर देखता हूँ, शायद उतार ले जाऊं।
और फिर यहाँ पर सिद्धार्थ कुर्सी पर चढ़ने लगता है।
अरे चलो चढ़ गया, अब जल्दी से उतारने की कोशिश करता हूँ। आ जाओ स्वीटी आ जाओ, आराम से आ जाओ। अरे हाँ चाचू मुझे ध्यान से पकड़ना, नहीं तो मैं गिर जाऊंगी। हाँ हाँ आ जाओ, मैंने तुम्हें अच्छे से पकड़ रखा है, चलो उतारता हूँ।
और फिर सिद्धार्थ स्वीटी को पेड़ से उतार लेता है। ये मैं उतर गई।
Thank you चाचू, आप बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, आपने मेरी जान बचा ली।
पता है चाचू, राहुल अच्छा दोस्त नहीं है मेरा, उसने मुझे नहीं बचाया।
अच्छा कोई बात नहीं स्वीटी, तुम्हारी जान बच गई ना, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। चलो अब जल्दी से हंस दो।
अरे लेकिन स्वीटी पेड़ पर कैसे गया एरोप्लेन? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, आखिर हुआ क्या था बताओ मुझे स्वीटी। भाभी सही कह रही है स्वीटी, मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बताओ आखिर हुआ क्या था। हाँ हाँ मैं बताती हूँ। मैं सुबह सुबह गैया को घास दे रही थी, उधर से राहुल अपना एरोप्लेन लेके आया, मैं उसे बनाने लगी और वो उड़ने लगा अचानक से <laughs> और मैं पेड़ पे जाके फंस गई। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.